NPA, gross NPA, net NPA क्या होता है, इसको जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। हेलो दोस्तों, आपको अक्सर कंफ्यूजन होता है कि Gross NPA क्या है और Net NPA क्या है। देखिए, एनपीए क्या होता है, जो भी आपके बैड लोन्स होते हैं उनको हम एनपीए कहते हैं, चाहे वो सब स्टैंडर्ड हो, डाउटफुल हो या लॉस हो। अब इसमें Gross NPA क्या होता है? Gross NPA में क्या होता है कि जो भी आपका एनपीए है into hundred divided by gross advances. तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देखिए, ये स्टेट बैंक का 31 मार्च का डेटा है, उसके अनुसार जो फंड बेस्ड एडवांसेस हैं वो 3338401 है और उनके जो टोटल एनपीए हैं, चाहे वो सब स्टैंडर्ड है, चाहे वो डाउटफुल है, चाहे वो लॉस है, वो है 91874। तो अगर हम 91874 को इंटू हंड्रेड करके आपके पूरे ये जो फंड बेस्ड एडवांसेस हैं उससे डिवाइड करते हैं तो ये आपका आ गया Gross NPA का परसेंटेज 2.75% ये ये है Gross NPA. अब Gross NPA से जब Net NPA निकालते हैं, यहाँ पर बहुत लोग गलती करते हैं। अब इसमें क्या होगा, ऊपर तो आपने Net NPA किया, अब Net NPA क्या होता है कि जो भी आपका Gross NPA है, Gross NPA में से जब आप प्रोविजन माइनस करते हैं तो आपका बनता है Net NPA. तो Net NPA तो ऊपर ठीक हो गया, लेकिन जब नीचे आप एडवांसेस से डिवाइड करते हैं तो वहां पर भी आपको प्रोविजन को माइनस करना पड़ता है। ये गलती अक्सर आप करते हैं। तो देखिए, इसमें इस बैलेंस शीट में बताया गया है कि जो प्रोविजन है वो प्रोविजन है 70377। अब ये जो प्रोविजन है, देखिए यहां पर एडवांसेस में भी माइनस किया हुआ है और यहां पर एनपीए में भी माइनस किया हुआ है, यानी कि जो प्रोविजन होता है वो एनपीए से भी माइनस होता है और एडवांसेस से भी माइनस होता है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम निकालेंगे तो ये बना Net NPA का 0.66%। दोस्तों, अगर आपको फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर हमसे बात कर सकते हैं और ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि JAIIB CAIIB के एग्जाम्स में आने वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है और इसकी क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं। जो लोग डिस्काउंट ऑफर यूज़ करना चाहते हैं, अभी नवरात्र का डिस्काउंट चल रहा है, वो अवेल कर सकते हैं। और बेल आइकन जरूर दबाइएगा, क्योंकि ऐसे कोई भी नए वीडियो जब आएंगे तो आपको तभी उसका नोटिफिकेशन मिलेगा जब आपने बेल आइकन दबाया होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।